Hello everyone, how are you all? कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करता हूं आप सभी लोग अच्छे होंगे, आपकी पढ़ाई अच्छे से चल रही होगी। तो गाइज आज मैं आप लोगों के लिए Flamingo Chapter-1 The Last Lesson का सेकंड लेक्चर लेकर के आया हूं, जो एक्चुअल में हमारे चैप्टर का फर्स्ट लेक्चर होने वाला है। लेकिन इससे पहले हमने एक शानदार लाजवाब लेक्चर देखा है, जिसके अंदर हमने पूरी स्टोरी लाइन को देखा है कि किस तरह से कैसे घटनाएं घटित होती है। उम्मीद करता हूं आप सभी लोगों का एक्सपीरियंस उस लेक्चर से रिलेटेड बहुत अच्छा रहा होगा। तो गाइज आज हम लोग देखने वाले हैं वर्ड टू वर्ड या सेंटेंस टू सेंटेंस ट्रांसलेशन को देखने वाले हैं कि किस तरीके से यहाँ पर किस तरह की वोकेबलरी का इस्तेमाल किया गया है, कैसे शब्दों का प्रयोग किया गया है, उनके हिंदी अर्थ को भी समझेंगे और कोशिश करेंगे कि देखते के साथ ही हमें लिखने का भी एक एक्सपीरियंस हो और हम अच्छे से रीडिंग करना भी सीखें, ट्रांसलेशन करना भी सीखें। ठीक है गाइस, तो रीडिंग या ट्रांसलेशन कहीं और से बाहर से करने की ज़रूरत नहीं है। अगर चैप्टर को ही ठीक से पढ़ा जाए तो आप लोग अगर अभी अपनी बुक खोल लेंगे और मैं कुछ बोल रहा हूँ और उसे ध्यान से देखेंगे कि किस तरीके से उच्चारण करना है, तो आपकी रीडिंग हैबिट अच्छी हो जाएगी। ट्रांसलेशन को ध्यान से देखेंगे तो ट्रांसलेशन में भी इसमें आपको मदद मिलेगी। ठीक है गाइस, तो हमारा चैप्टर स्टार्ट होता है। स्टार्टिंग का मैं पहले भी एक बार बता चुका हूं कि किस तरीके का बैकग्राउंड है, पीछे किस तरह की चीज़ें चल रही है। तो यहाँ पर यह है कि स्टार्टिंग होते समय जो हमारा लिटिल फ्रेंड्स है, ये लिटिल फ्रेंड्स जो है बहुत ही ज़्यादा डरा हुआ है, घबराया हुआ है। क्यों डरा हुआ है, क्यों घबराया हुआ है, चलिए शुरू करते हैं। I started, I started का मतलब है मैं घर से निकला या मैं घर से रवाना हुआ। I started for school very late that morning. उस सुबह मैं स्कूल के लिए बहुत ही देरी से निकला। And was in great dread, और बहुत ज़्यादा डरा हुआ था। ड्रेड का मतलब क्या होता है? डरा होना। स्टार्टेड का मतलब स्कूल जाने के लिए निकलना, अपनी स्कूल की यात्रा को प्रारंभ करना, जो एक बिल्कुल बद्रीनाथ केदारनाथ की यात्रा जैसी लगती है। भारी बोझ होता है बैग, बैग का पीठ पे और चलते हैं धीरे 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 धीरे, स्कूल जाना है भाई तो चलो। तो इसलिए स्टार्टेड की तरह इस्तेमाल किया गया है। ड्रेड का मतलब डर के अर्थ में है यहाँ पे। Was in a great dread of scolding. Scolding का मतलब होता है डांटना या फटकारना। स्पेशली बिकॉज एम हेमल, अब ये एम हेमल जो है ये हमारे टीचर हैं। ठीक है, एम हेमल कौन है? टीचर है। स्पेशली बिकॉज, विशेष रूप से क्योंकि M Hamel had said, M Hamel sir ने कहा था that he would ask, he would question us on participles, यानी कि वे हमसे क्रिया से संबंधित, पार्टिसिपल से संबंधित प्रश्न पूछने वाले हैं। कृदंत बोल देते हैं हम लोग कई बार पार्टिसिपल्स को हिंदी में क्या बोल देते हैं? मूलतः अगर बोलना चाहेंगे तो इसे यहाँ पर कृदंत भी कहा जा सकता है, ठीक है। आप लोगों ने मेरे लास्ट लेक्चर्स देखे होंगे तो उसमें पार्टिसिपल्स, इंग्लिश के पार्टिसिपल्स हमने पढ़े हैं, लेकिन यहाँ जिन पार्टिसिपल्स की बात हो रही है ये फ्रेंच भाषा के, फ्रांसीसी भाषा के पार्टिसिपल्स की बात हो रही है। And I did not know the first word about them, और मैं उनके बारे में कोई एक शब्द भी नहीं जानता था। फर्स्ट वर्ड का मतलब मुझे पार्टिसिपल्स का एक शब्द भी नहीं आता था। जैसे मैथ के टीचर बोल देते हैं, बहुत आसानी से बोल देते हैं स्कूल्स के अंदर कि भैया कल आ जाना, कल एक से बीस तक के पहाड़े तैयार होने चाहिए। और स्टूडेंट की हालत होती है, हैं एक से बीस, यहाँ चार का ढंग से नहीं आता अभी तो, आप बीस तक कहाँ पहुँच गए सर, थोड़ा पीछे आओ, पीछे आओ थोड़ा सा, ये बोलो एक से पाँच तक पूछूँगा। तो वही स्थिति इसकी भी है कि भैया मुझे तो एक शब्द भी उसमें नहीं आता था, अबाउट देम यानी पार्टिसिपल्स के बारे में मुझे पता नहीं था। फॉर अ मोमेंट, एक क्षण के लिए, I thought, मैंने सोचा, मैंने विचार किया, ऑफ रनिंग अवे, कि मैं भाग जाता हूं। रनिंग, रनिंग अवे का मतलब क्या होता है? भाग जाना या कहीं चले जाना। तो कहां भाग जाता हूं, कहां चले जाता हूं, उसका आंसर देता है spending the day out of doors. Out of doors का मतलब होता है, हम बोलते हैं आउटडोर्स। आउटडोर्स का मतलब कहीं पर भी, स्कूल में भी नहीं रहूंगा और घर पे भी नहीं रहूंगा, किसी खुली जगह पर घूमने के लिए चला जाऊंगा। इट वॉज सो वार्म, ये बहुत ही गर्म मौसम है। गर्म मौसम मैंने अपने पिछले साल वाले लेक्चर में भी कहा था, आज के लेक्चर में भी कहता हूं कि भैया गर्म मौसम में ये है कि हम जहां रहते हैं, जो सूर्य का प्रदेश है, सूर्य का देश है राजस्थान, <laughs> तो वहां पर अगर मैं कहूं कि अरे वाह देखो आज कितनी गर्मी है, आज तो मैं बाहर घूमने जाऊंगा, तो लोग समझेंगे कि भाई इसकी मानसिक स्थिति ठीक नहीं है। इतनी गर्मी में जहां लोग बाहर निकलने के बारे में विचार भी नहीं कर सकते, ये कह रहा है कि आज देखो कितनी शानदार गर्मी है, बहुत गर्मी है, मैं बाहर जाऊंगा घूमने के लिए। वो नहीं, क्या है, फ्रांस एक ठंडा प्रदेश है, एक ठंडा देश है, वहां पर ठंड ज्यादा पड़ती है। तो ठंड के मौसम में जैसे हमें धूप सेकना या धूप में बैठना अच्छा लगता है, वैसे ही उसी सेंस में वो कह रहा है कि वैसे ही इतनी सर्दी रहती है यहाँ, आज थोड़ा सा गर्म है, सर्दी कम है, थोड़ी सी वार्मथ है बाहर की तरफ, तो मैं वहां घूमने के लिए चला जाता हूं। सो ब्राइट, कितनी रोशनी है। द बर्ड्स वर चिर्पिंग, चिड़ियाएं या पक्षी जो है वह चहचहा रहे हैं। एट द एज, किनारे पर, किसके किनारे पर? ऑफ द वुड्स। वुड्स का मतलब होता है जंगल। अब गाइस हमने जब लास्ट टाइम ग्रामर पढ़ी थी तो हमने देखा था कि वुड जो है, जिसका मतलब होता है लकड़ी, वुड का मतलब क्या होता है? लकड़ी होता है। और लकड़ी जो है वो एक अनकाउंटेबल नाउन है। कैसा नाउन है? अनकाउंटेबल नाउन है। तो अनकाउंटेबल नाउन जो है उसका कभी भी प्लूरल नहीं हो सकता, उसे कभी भी बहुवचन नहीं बना सकते। वुड का वुड्स नहीं कर सकते आप। लेकिन अगर आप वुड का वुड्स कर देते हैं तो आपने यहाँ पर वुड का प्लूरल नहीं बनाया है, बल्कि एक नया शब्द बना लिया है जिसका अर्थ है जंगल। ठीक है, ये बात ध्यान रखना। तो यहाँ पर वुड्स से लकड़ियाँ नहीं समझेंगे हम, जंगल समझेंगे। तो वुड्स में यानी कि जंगल के किनारे पर चला जाता हूँ जहाँ पर पक्षी चहचहा रहे होंगे, यानी कि प्राकृतिक सौंदर्य जो है उसका आनंद लेते हैं। आज स्कूल बंक मार लेते हैं, आज उड़ी मार लेते हैं स्कूल से, सीधा ये विचार बनता है। And in the open field back of the saw mill, और खुला हुआ जो फील्ड यानी खेतों का भाग है, खेतों का मैदान है जो कि सौ मील के पीछे है। सौ मील क्या होती है? गाँवों में जिस जगह पर सामान्यतः विदेशों में आप देखोगे, भारत में तो इतना नहीं है कि जहाँ पर जंगल होते हैं वहीं पर आरा मशीन लगी हुई होती है, यानी कि पेड़ों को काट कर और उन्हें इमारती लकड़ी के तौर पे ढाल करके उन्हें बेचने का काम किया जाता है जंगलों के आसपास। द पर्शियन सोल्जर्स, जो पर्शिया के रहने वाले सोल्जर्स हैं, सैनिक हैं, वर ड्रिलिंग, वो व्यायाम कर रहे थे। ड्रिलिंग के लिए व्यायाम भी बोल सकते हो आप, एक और शब्द बोल सकते हो युद्धाभ्यास। वे लोग व्यायाम कर रहे थे अथवा युद्धाभ्यास कर रहे थे, युद्ध का अभ्यास कर रहे थे। ठीक है, ये देखो, ये इस तरह की होती है आरा मशीन। जैसे कि ये पीछे की तरफ आपको जंगल दिखाई दे रहा है, अब यहीं पर ये हैंड टू हैंड लकड़ी काटेंगे, उसको प्रॉपर स्लाइस करेंगे उसकी, ताकि इनको ट्रांसपोर्ट करने में भी आसानी हो, बेचने में भी आसानी हो, सीधा इन्हें बेचने के लिए भेजा जा सके। ठीक है, it was all much more tempting. ये सारी चीजें कि भाई मैं जंगल चला जाता हूँ, चिड़ियों का चहचहाना सुन लूंगा, खुले मैदान देख लूंगा, पर्शियन सोल्जर्स देख लूंगा, ये सारी चीजें बहुत ज्यादा लुभावनी हैं, ये सारी चीजें बहुत ज्यादा टेम्प्ट करने वाली है, जी को ललचाने वाली है। तो it was all much more tempting, ये सारी चीजें बहुत ज्यादा टेम्पटिंग थी than the rules of participles. तो अगर मैं एक तरफ देखूं, दोनों चीजों को तोलूं कि सुबह है, बढ़िया गरम गरम सुबह है आज सर्दी के टाइम में, और मैं ये देखूं कि एक तरफ मिस्टर एम एम एल है जो पार्टिसिपल्स पूछेंगे और डंडे मारेंगे, और दूसरी तरफ चिड़ियों का चहचहाना, जंगल, पीछे पर्शियन सोल्जर्स, खेत, कहाँ जाना पसंद करेंगे दोनों जगह में से? बताइए, कमेंट करके बताओ मुझे कि अगर आप इसकी जगह होते तो आप कहाँ जाना पसंद करते। आप ये टेम्पटिंग लुभावनी चीजें हैं वहां जाना पसंद करते या स्कूल जाकर के पार्टिसिपल्स के रूल समझाना या सुनाना ज्यादा पसंद करते? But I had the strength, लेकिन यहीं पर वो अपने आप को ही कॉन्ट्राडिक्ट कर देता है। मैं जानता हूं कि मेरे लिए ये लुभावनी चीजें जो है ये ज्यादा अच्छी है पार्टिसिपल्स का रूल समझ पढ़ाने के बजाय या उसे बताने के बजाय। But I had the strength, लेकिन मेरे में इतनी शक्ति है, मेरे में इतनी ताकत है टू रेसिस्ट कि मैं इन सारे विचारों का या इन सारी लुभावनी चीजों का विरोध कर सकता हूं, इनके विपरीत खड़ा हो सकता हूं। And hurried off to school. Hurried off का मतलब होता है तेजी से जाना।
तेजी से जाना। आप इसे दौड़ते हुए जाना भी कह सकते हो, आप इसे भागते हुए जाना भी कह सकते हो। तेजी से जाने के अर्थ में यहाँ पर हम इसे देख रहे हैं। हरिड ऑफ का मतलब क्या है? तेजी से भागते हुए, दौड़ते हुए स्कूल की तरफ जाना। When I pass the town hall, और जब मैं दौड़ रहा था अपने स्कूल जाने के लिए, तभी जब मैंने टाउन हॉल को पास किया। टाउन हॉल क्या होता है? टाउन हॉल को हम अपनी देशी भाषा में कह देते हैं चौपाल। क्या बोलते हैं इसको? हमारे यहाँ तो चौपाल बोलते हैं भाई, आप अपना बताना क्या बोलते हैं। किसी भी गांव का या किसी भी शहर का जो मुख्य चौराहा होता है, जहां पर टाउन हॉल यानी एक बड़ा सा स्थान बना होता है, जहां पर लोग अपने फ्री समय में आकर बैठते हैं, गप्पे मारते हैं, बातें चीतें करते हैं, अपने यहाँ पे सामान्यतः इसे चौपाल कहा जाता है, ठीक है। तो टाउन हॉल के वहां से जब मैं गुजरा, देयर वाज अ क्राउड, तो मैंने देखा भीड़ लगी हुई है in front of the bulletin boards, यानी बुलेटिन बोर्ड जो है, समाचार पट जो है, जो ऐसा दिखाई देता है जैसे आप यहां पर देख सकते हैं, आपने मेरे लास्ट वीडियो में भी देखा होगा। हमारे स्कूल में जो नोटिस बोर्ड होता है उसको आप नोटिस बोर्ड भी कह सकते हैं, बुलेटिन बोर्ड भी कह सकते हैं, या फिर समाचार पट भी आप उसे कह सकते हैं, सूचना पट भी आप उसे कह सकते हैं। तो देखा कि भैया कि जहां पर बुलेटिन बोर्ड है, समाचार पट लगा हुआ है, उसके सामने एक भीड़ जमा है, लेकिन पहले ही स्कूल के लिए लेट हो चुका था और उसको भाग करके फटाफट से स्कूल पहुंचना था, इसलिए वो वहां पर रुका नहीं। For the last two years, पिछले दो सालों से all our bad news had come from there. तो पिछले दो सालों से जितनी भी बुरी खबरें आ रही थी, युद्ध के संबंध में, हारने के संबंध में, लोगों की जान जाने के संबंध में, जितनी भी बुरी खबरें। अब भाई युद्ध के दौरान आप कैसी खबरें सुनेंगे? 1870, 71 के आसपास जब युद्ध चल रहा है दो सालों तक, तो आप किस तरह की खबरों की उम्मीद कर सकते हैं कि वहां कैसी खबरें आ रही होंगी? तो युद्ध की खबरें तो हमेशा दुखद होती हैं। तो उसीलिए वो कहता है कि सारी बुरी खबरें जो है यहीं से, इसी बुलेटिन बोर्ड से, यानी इसी समाचार पट से आ रही थी, क्योंकि समाचार के माध्यम से ही उन्हें वह समाचार या न्यूज मिल पाती थी। द लॉस्ट बैटल, हारे हुए युद्धों की खबर। द ड्राफ्ट, प्रारूप। प्रारूप का मतलब अब से आपके क्षेत्र में क्या होगा, क्या नहीं होगा, कैसे होगा, कैसे नहीं होगा, कौन करेगा, कौन नहीं करेगा, ये सारी चीजें ड्राफ्ट में आती है। द ऑर्डर्स, जितने भी आदेश आते थे, ऑफ द कमांडिंग ऑफिसर, जो भी हमारे आदेश देने वाले अधिकारी हैं, जिनसे आदे-, जिनके आदेश पर हमारा पूरा का पूरा क्षेत्र चलता है या कार्य करता है, उन सभी कमांडिंग ऑफिसर के सारे ऑर्डर भी वहीं से आ रहे थे। And I thought to myself, और मैंने अपने मन में ही विचार किया, मैंने अपने मन में ही सोचा, विदाउट स्टॉपिंग, बिना वहां रुके, what can be the matter now, कि अब क्या मुद्दा हो सकता है। मैटर का मतलब क्या हो गया? मुद्दा। कि अब क्या मुद्दा हो सकता है, अब क्या बात हो सकती है, अब कौन सा समाचार आया हो सकता है। ये सारी की सारी चीजें वो अपने मन में विचार कर ही रहा होता है और करते करते दौड़ता रहता है।
Then as I hurried, उसके बाद जब मैं वहाँ से, हरिड के साथ क्या है देखो, बाय आया है। हरिड बाय का मतलब होता है जब मैं वहाँ से तेजी से दौड़ते हुए निकला या गुजरा। इससे जस्ट पहले हम लोगों ने क्या पढ़ा, हरिड ऑफ पढ़ा। अब हरिड ऑफ का मतलब क्या होता है, जैसे मैं यहाँ हूँ और यहाँ से मैं तेजी से भाग करके कहीं जा रहा हूँ तो मैं इस जगह से निकल गया, यानी यहाँ से मैंने भागना शुरू कर दिया, तो इसके लिए आ जाएगा हरिड ऑफ। लेकिन अगर मैं यहीं खड़ा हूँ, मान लो ये बोर्ड यहाँ पर है, अब मैं अगर यहाँ से भागना शुरू करूँ और तेजी से भागते हुए इसके सामने से गुजर जाऊँ, तो बोर्ड तो यही रहा, लेकिन मैं तेजी से भागते हुए निकल गया, तो उसके लिए आ जाता है hurried by. That's the difference between hurried off and hurried by. ठीक है, एज फास्ट एज, जितना तेजी से मैं जा सकता था उतना तेजी से मैं वहाँ से दौड़ते हुए निकल गया। I could go, मैं जा सकता था। The black Smith, वह लोहार जो हमारे गाँव का या एल्सिस का जो लोहार है, वॉचर, जिसका नाम है वॉचर, who was there, जो वहीं खड़ा था, विद his apprentice. Apprentice का मतलब होता है कोई नौसिखिया। क्या होता है अप्रेंटिस का मतलब? नौसिखिया। या आप कह सकते हो जैसे अपन देखते हैं ना कि कोई उस्ताद होता है, उस्ताद के नीचे कोई ट्रेनिंग ले रहा होता है कि हाँ भैया कोई गाड़ी सुधारना बहुत अच्छे से जानता है, तो उसके पास में दो तीन लड़के काम करने चले जाते हैं कि भैया हमें भी गाड़ी सुधारना सिखा दो, कैसे मैकेनिक का काम होता है वो सिखा दो, तो उन्हें हम क्या कहते हैं, अप्रेंटिस कहा जाता है, जो नया नया कोई व्यक्ति काम करना सीख रहा होता है। रीडिंग द बुलेटिन, और वह समाचार पढ़ रहा होता है। कॉल्ड आफ्टर मी, वह पीछे से मुझे पुकारता है। कॉल्ड आफ्टर का मतलब क्या होता है, आवाज देना या पुकारना। क्या होता है इसका मतलब? आवाज देना अथवा पुकारना। वह मुझे आवाज देता है या पुकारता है। Don't go so first so fast bub. Bub का मतलब होता है बेटा, लड़के। तो इतना तेजी से, इतना तेज दौड़ करके मत जाओ बेटा। You will get to your school in plenty of time, यानी कि पर्याप्त समय में तुम अपने स्कूल पहुँच जाओगे, तेजी से मत दौड़ो। I thought, मैंने सोचा, he was making fun of me, वह मेरा मजाक उड़ा रहा था। एंड रीच्ड, और ऐसा सोचते हुए मैं कहाँ तक जा पहुँचा, M Hamel's little garden. M Hamel sir का जो छोटा सा गार्डन था, उस गार्डन के वहाँ मैं जा पहुँचा। ऑल आउट ऑफ ब्रीथ, पूरी तरीके से सांस फूली हुई थी, बिल्कुल सांस नहीं आ रही थी, जोर जोर से सांस लेने की कोशिश करता हुआ, हाफता हुआ मैं वहाँ जा पहुँचा। यूजुअली, सामान्यतः, सामान्यतः क्या होता है, जब स्कूल शुरू होता है सुबह सुबह, तो स्कूल के बाहर से अगर आप स्कूल को सुनोगे तो कैसा माहौल सुनाई देगा आपको, जो स्कूल का स्टार्टिंग वाला टाइम होता है, उसके लिए कह रहा है यूजुअली, सामान्यतः, when school begin, जब विद्यालय प्रारंभ होता है, there was a great bustle, हमेशा वहाँ एक शोर शराबा मचा रहता है, यानी कि आवाजें आती रहती है स्कूल के अंदर से, विच कुड बी हर्ड, जिसे सुना जा सकता है, आउट इन द Street. Heard out in the street का मतलब क्या है? जिसे सुना जा सकता है बाहर सड़क पर भी। The opening and closing of desk, जहां पर डेस्क जो है उनके खुलने की और उनके बंद होने की आवाजें आती रहती है। Lessons repeated in unison, lessons जो है, पाठ जो है उन्हें रिपीट किया जाता है, यानी कि उन्हें क्या किया जाता है, दोहराया जाता है। एक बार टीचर बोलता है और एक बार बच्चा बोलता है, यूनिसन में यानी कि एक सुर में उस पाठ को पढ़ाया जाता है। जैसे बचपन में आपने और मैंने जैसे पहाड़े याद करें, बोलो दो एकम दो, दो दूनी चार, तो जब सारे बच्चे बोलते हैं ना कि दो चार छः आठ, तो सारे बच्चे जिस तरीके से बोल रहे हैं एक सुर में बोल रहे हैं, सारे एक साथ बोल रहे हैं, तो उसे हम क्या बोलेंगे, यूनिसन में बोल रहे हैं। किसे बोल, क्या बोलेंगे उसे कि सारे बच्चे यूनिसन में उस बात को दोहरा रहे हैं। वेरी लाउड, बहुत जोर से। With our hands over our ears to understand better, जहां पर हम इतना जोर से चिल्ला करके बच्चे बोलते हैं कि अपने खुद के हाथों से अपने कानों को ढक लेते हैं ताकि बेहतर तरीके से सुना जा सके कि भाई पास वाला बोल क्या रहा है। इतना जोर से, बहुत जोर से शोर आता है तब भी सुनाई नहीं देता ना, तो इसलिए क्या वो बच्चे अपने कानों पर हाथ रख लेते हैं ताकि जो तेज शोर है वो थोड़ा सा कम हो जाए और सुन पाए, समझ पाए कि क्या बोला जा रहा है। टू अंडरस्टैंड बेटर, ताकि और बेहतर तरीके से बात को समझा जा सके। And the teachers great ruler, और टीचर जो है यानी शिक्षक जो है उसकी बड़ी सी भयानक सी खतरनाक सी जो छड़ी है, जो रूलर है, जो अपने स्केल जैसी होती है लंबी सी, rapping on the table. Rapping का मतलब होता है ऐसे, ये रैपिंग कहलाता है, ठीक है। तो ये रैपिंग हो रही है, इसका मतलब क्या होता है, वो जोर से टेबल को खटखटाने का काम करते हैं कि चुप हो जाओ, आवाज मत करो, वही चीज यहां पर हो रही है। But now it was all so still, लेकिन आज जब मैं ये सब देख रहा हूं सब कुछ बहुत ही ज्यादा शांत है, कोई आवाज नहीं आ रही, ना बच्चों के कुछ बोलने की आवाज, ना टीचर्स का कोई इंस्ट्रक्शन देने की आवाज, ना टेबल को खटखटाने की आवाज, ना डेस्क खुलने की आवाज, ना बंद होने की आवाज, बिल्कुल शांति। कैसी शांति, आगे देखते हैं कि शांति उसे किस चीज की याद दिला रही है, कैसी शांति है। I had counted on the commission to get to my desk without being seen. मैंने अपना सारा का सारा जो कमोशन था, जो मेरा साहस था, हाँ, जो मेरी ब्रेवरी थी, वो सारी की सारी इकट्ठी की ताकि मैं अपनी डेस्क की तरफ जा सकूं, विदाउट बीइंग सीन, बिना किसी को दिखाई दिए। अब यहाँ पर क्या है, ये कह रहा है कि भैया इतनी शांति देख करके मैंने अपना पूरा का पूरा जो भी मेरे में हिम्मत थी, अपना साहस इकट्ठा किया, साहस इकट्ठा करके और मैं चाहता था कि भाई मैं मेरी डेस्क पर पहुंच जाऊं और किसी की मुझ पर नज़र ना पड़े, कोई मुझे ना देख पाए। जैसे लास्ट लेक्चर में भी मैंने बताया था, हम लोग जब लेट हो जाते हैं या कोई गड़बड़ करके जा रहे होते हैं तो कोशिश करते हैं कि क्लास के या स्कूल के जो खूंखार टीचर्स हैं, जिनमें मानवता की थोड़ी सी कमी है, दया या करुणा जैसे भावों का जहाँ पर अभाव है, ऐसे टीचर से थोड़ा सा बच के ही चलना ठीक होता है, वरना उनको क्या है देख कर पीट देते हैं। कल परसों एक विद्यार्थी कुछ बात बता रहा था मेरे को, बोले सर, अ, हमारे पुराने एक एसएसटी के टीचर हैं, सोशल स्टडीज़ के टीचर हैं, और वो हमें एट्थ तक पढ़ाते थे, अभी हम नाइन्थ क्लास में आ गए हैं तो अभी दूसरे टीचर हमें पढ़ाते हैं। मैंने कहा चलो ठीक है, अच्छी बात है, क्या हुआ स्कूल में? बोले सर, अ, नई जो मैम है उन्होंने क्लास से बाहर निकाल रखा था, तो हम बाहर खड़े थे और हमारे जो सर हैं पुराने वाले वो आए, उन्होंने देखा क्लास से बाहर खड़े हो, तो हमारे, हमें कहा कि भाई ज़रूर तुमने कुछ गड़बड़ करी होगी तभी मैम ने तुम्हें बाहर निकाला है। हमें पीटा और पीट करके वहाँ से चले गए। उसके बाद उस बच्चे का जो मतलब अगला जो वाक्य था ना, बहुत ही मासूम वाक्य था। बोले सर हमारी मैडम को पता भी नहीं चला कि पीछे से कोई आकर के उनके बच्चों को पीट के भी चला गया। <laughs> तो बोले सर हम हमारे सोशल के जो सर हैं उनसे तो हम लोग बच के ही रहते हैं, क्योंकि उनको ये कहीं भी दिख गए, अगर मैथ्स का होमवर्क नहीं किया तो भी सोशल के टीचर पीट देते हैं। <laughs> तो यही चीज़ यहाँ पर इसके साथ भी हो रही है कि बहुत बच के संभल के चल रहा है कि किसी की नज़र ना पड़े मुझ पर और मैं अपनी डेस्क तक पहुंच जाऊं। बट ऑफ कोर्स, लेकिन निसंदेह दैट डे एवरीथिंग, उस दिन जैसा महसूस कर रहा था सब कुछ had to be as quiet as Sunday morning. ये सारी चीजें इतनी शांत थी, पूरा विद्यालय इतना शांत था जैसे संडे मॉर्निंग हो। संडे मॉर्निंग से यहाँ उसे क्यों कंपेयर कर रहा है, देखो इस पे क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है, why did that morning seems to like Sunday morning. ऐसा क्यों था, ऐसा क्या था कि वह सुबह संडे मॉर्निंग की जैसी प्रतीत हो रही थी। तो बहुत अच्छा कीवर्ड है, इस पे आपको क्वेश्चन बन सकता है, आप देख सकते हैं उसे। Through the window I saw my classmates, और खिड़की से मैंने अपने क्लासमेट्स को देखा। ऑलरेडी इन देयर प्लेसेस, जो पहले से ही अपनी जगहों पर या अपने अपने प्लेसेस पर जाकर बैठ चुके थे। And M Hamel walking up and down with his terrible iron ruler, और एम हैमेल जो है वो इधर से उधर, अप एंड डाउन का मतलब ऐसा नहीं कि टेबल के ऊपर चढ़ रहे थे नीचे उतर रहे थे, no no, that is not up and down, वो वाला अप एंड डाउन यहाँ पे नहीं है, मतलब दाएं बाएं इधर उधर चल रहे थे और उनके हाथ में उनकी भयानक, उनकी खतरनाक रूलर आयरन की बनी हुई, यानी कि लोहे की बनी हुई छड़ी उनके हाथ में थी। अंडर हिज आर्म, उन्होंने अपनी कांख में उसे छड़ी को दबा रखा था। ऐसा वो मिस्टर एम हैमेल को देखता है। आप सोचो एक तो स्कूल जाने के लिए लेट हो गए, ऊपर से जैसे तैसे बच बुचा करके स्कूल क्लासरूम में पहुंचने की कोशिश कर रहे हैं, ऊपर से टीचर दिख रहा है उसके भी हाथ में लोहे की छड़ है, तो इंसान के जीव का क्या होगा। <laughs> वही चीज़ यहाँ होती है। I had to open the door, मुझे दरवाजा खोलना पड़ा, and go in before everybody, और जितने भी लोग वहां थे उन सभी के सामने जाना पड़ा। यू कैन इमेजिन, आप कल्पना कर सकते हैं हाउ आई ब्लश्ड, मैं कितना शर्मिंदा था, मैं मतलब कितना डरा हुआ था और शर्म आ रही थी मुझे उनके सामने जाने में, क्योंकि सब जब बैठे होते हैं और अपन अकेले जाते हैं ना लेट, तो बच्चे भी जो अपने साथ वाले भी होते हैं ना, वो भी अपने को बहुत अजीब नज़र से देखते हैं कि अच्छा आ गए, आज हमारा मनोरंजन तुम करोगे टीचर से पिट के, आ जाओ आ जाओ, मज़ा आएगा अब तुम्हें। तो वही चीज़ है कि भाई सभी लोगों के सामने मुझे जाना पड़ा। आप इमेजिन कर सकते हैं कि मैं कितना डरा हुआ था, शर्मिंदा था, हाउ फ्राइटेंडेड, डरा हुआ था, I was, but nothing happened, लेकिन उस दिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ जिससे मुझे डरना हो या घबराना हो। ठीक है, M Hamel saw me, mister M Hamel जो है उन्होंने मुझे देखा, एंड सेड, और कहा, वेरी काइंडली, बहुत ही दयालुता के भाव से, बहुत ही दया भाव से, बहुत ही प्रेम पूर्वक, go to your place quickly little friends, जल्दी से अपनी जगह चले जाओ little friends, we were beginning without you, हम बस तुम्हें तुम्हारे बिना ही क्लास शुरू करने वाले थे, यानी हम कक्षा बस प्रारंभ ही करने वाले थे, अच्छा हुआ तुम टाइम पे आ गए, चलो चलो जल्दी आओ, जल्दी से बैठो, हम क्लास शुरू करने वाले हैं। ऐसा कह करके वो उसे क्लास में ले लेते हैं, बिना डांटे, बिना डपटे, बिना कुछ कहे, बिना उसके साथ कोई दुर्व्यवहार या हिंसा किए उसे क्लास में बिठा लेते हैं। I jumped over the bench, मैं अपनी बेंच के ऊपर से कूदता हुआ, जंप्ड ओवर का मतलब क्या है, किसी चीज के ऊपर से कूदना, जंप्ड इन का मतलब क्या है, किसी चीज के अंदर कूदना। जैसे कुएं में कूदोगे तो जंप्ड इन आएगा, ओवर नहीं आएगा, और किसी चीज को क्रॉस करने के लिए कूदोगे तो उसके लिए जंप्ड ओवर आ जाएगा। The bench and sat down at my desk, और वहां जाकर मैं अपनी डेस्क पर बैठ गया। नॉट टिल देन, तब तक मैंने ध्यान नहीं दिया, when I had got a little over my fright, तो गॉट ओवर या गेट ओवर का मतलब होता है बाहर निकलना या उभरना, ठीक है। तो जब मैं थोड़ा अपने डर से बाहर निकला, जब मैं थोड़ा अपने डर से उभरा, उसके बाद डिड आई सी, मैंने देखा that our teacher had on his beautiful green coat, कि हमारे जो टीचर है उन्होंने अपना शानदार, बहुत सुंदर सा, बहुत ही प्यारा सा ग्रीन कलर का एक कोट पहन रखा है, जैसा कि यहां आप देख सकते हैं। हिज फ्रिल्ड शर्ट, अब ये देखो, ये जो शर्ट है, इस शर्ट में ये वाला भाग आपको दिखाई दे रहा होगा, दिख रहा है? यहां पर क्या है, ऐसी झालर सी बनी हुई है, फ्रिल्स बनी हुई है, यानी कपड़े को इकट्ठा करके और झालर जैसी बना रखी है, स्टिचिंग उस तरीके से की गई है, ठीक है। And the little black silk cap, अब यहां पर देखो भैया, लिटिल ब्लैक सिल्क कैप तो है नहीं, लेकिन कुछ ऐसी होती है देखने में, मैं बना देता हूं, ड्रॉ कर देता हूं आप लोगों के लिए।
समथिंग लाइक that, इस तरह की होती है। छोटी सी एक कैप होती है, एक कपड़ा सा होता है जिसको बस थोड़ा सा मोड़ करके उस पर स्टिचिंग कर दी जाती है। इस तरह की ब्लैक कलर की उन्होंने छोटी सी एक सिल्क की कैप लगा रखी थी, ऑल एम्ब्रॉयडेड, जिस पर अलग-अलग तरीके की पूरी जगह पर कशीदाकारी की गई थी। कशीदाकारी समझते हो ना आप कि वो एक चमकीले से धागे होते हैं, उनसे डिजाइन बनाई जाती है कपड़ों पर। कपड़ा पहले पूरा बन जाता है, उसके ऊपर, उसके बाद में उसके ऊपर कशीदाकारी की जाती है। That he never wore except on inspection day, prize days, जो वो कभी भी नहीं पहनते, यानी कि इस तरह के कपड़े वो कभी नहीं पहनते। वो ऐसे कपड़े कब पहनते हैं? जब या तो निरीक्षण का दिन होता है, इंस्पेक्शन का डे होता है, कोई इंस्पेक्शन करने आने वाला होता है, और या फिर प्राइस डिस्ट्रीब्यूशन डे होता है। हमारे यहाँ पे होता है ना वार्षिक उत्सव, तो उस दिन हमारा इंस्पेक्शन भी हो जाता है, उस दिन प्राइस डिस्ट्रीब्यूशन भी हो जाता है, सारे काम एक ही दिन हो जाते हैं, ठीक है। तो इंस्पेक्शन डे पर यानी कि जब कोई बाहर से कोई बड़े शिक्षक या अधिकारी आते हैं विद्यालय का निरीक्षण करने के लिए, या तो वो तब ऐसे कपड़े पहनते हैं, या फिर जब प्राइस डिस्ट्रीब्यूशन डे होता है तब वो ऐसे कपड़े पहनते हैं। Beside the whole school seemed so strange, यानी कि इसके अलावा भाई ये तो बात थी ही कि पूरा का पूरा स्कूल जो है वो बहुत ही अजीब लग रहा था, क्योंकि इतनी शांति थी। शांत जगह अच्छी नहीं लगती। आप कभी जाओ संडे वगैरह को स्कूल जाओ आप, आपको बहुत अजीब लगेगा। आपके घर में अगर छः सात लोग रहते हैं तो आप कभी ऐसे टाइम पे घर पे आओ जब घर पे कोई ना हो, बिल्कुल शांति हो, सन्नाटा हो, अपने खुद के घर से डर लगने लग जाता है भाई। तो वहाँ पर भी इसके साथ यही हो रहा है कि ये तो था ही कि भाई पूरा का पूरा स्कूल जो है बहुत अजीब लग रहा था। एंड सोलमन, और बहुत ही गंभीर, बहुत ज़्यादा शांति जो है डरा देने वाली, गंभीरता को प्रकट करने वाली थी। But the thing that surprised me most was to see, लेकिन वह चीज जिसने मुझे सबसे ज्यादा आश्चर्यचकित किया, मतलब चौंक गया वो देख करके मैं, मोस्ट वो क्या चीज थी, ऑन द बैक बेंचेस, के पीछे वाली जो बेंचेस हैं, दैट वर ऑलवेज एम्प्टी, जो हमेशा खाली पड़ी रहती थी। स्कूल में पीछे की तरफ कुछ बेंचेस होती है, दो तीन बेंचेस जो हमेशा खाली रहती हैं, हमेशा खाली रहती थी। The village people sitting quietly like our self, our self की तरह होता है हमारी तरह। तो विलेज के जो लोग थे वो बिल्कुल हमारी तरह बैठे थे। अब विलेज के लोग मतलब गांव के लोग, यानी बड़े बूढ़े लोग, और हमारी तरह मतलब छोटे छोटे बच्चों की तरह चुपचाप पीछे बैठे हुए थे। Village people sitting quietly like our self, गांव के लोग चुपचाप हमारी तरह बैठे थे। ओल्ड हॉसर, पुराना एक जहाजी जिसका नाम हॉसर है, with his three cornered hat, जिसकी तीन कोने वाली हैट थी, तीन कोने वाली हैट जैसी ये है, एक कॉर्नर, दो कॉर्नर और इधर की तरफ तीन कॉर्नर, इस तरह की थ्री कॉर्नर हैट उसने पहन रखी थी। द फॉर्मर मेयर, पुराने हमारे मेयर थे, महापौर जो थे हमारे क्षेत्र के। द फॉर्मर पोस्ट मास्टर, पुराने, ये सारे के सारे बूढ़े ठाडे लोग हैं गांव के।
जो बड़े सम्मानीय लोग हैं, अपने अपने क्षेत्र में, कार्य क्षेत्र में बहुत अच्छा कार्य किया है इन्होंने, लेकिन ये बहुत बूढ़े हो चुके हैं, वृद्ध हो चुके हैं, ये सब बैठे हुए थे। एंड सेवरल अदर बिसाइड्स, और बहुत सारे लोग उनके पास भी बैठे हुए थे। एवरीबॉडी लुक्ड सैड, और ये सारे लोग जो है ये बहुत ही सैड, बहुत ही दुखी दिखाई दे रहे थे। And Hauser had brought an old primer. अब प्राइमर क्या होती है? प्राइमर होती है वर्णमाला की किताब। तो हौसर भाई साहब जो हैं वो अपने जमाने की, यानी कि अभी तो वो बूढ़े हो चुके हैं, लेकिन जब वो बच्चे थे और जब उनको पहली बार अपनी बारहखड़ी की किताब मिली थी, क ख ग वाली किताब मिली थी, ए बी सी डी वाली किताब मिली थी, वन टू थ्री फोर वाली किताब मिली थी, उस किताब को लेकर के आए थे अपने साथ। थम्ड एट द एजेस, और अंगूठों से उसे किनारे पर पकड़ रखा था, यानी दोनों किनारों पर अंगूठों से उसे पकड़ा हुआ था। And he held it open, और अपने घुटनों पर, ऑन his knees है ना आगे, अपने घुटनों पर उसने खोल करके उसको पकड़ रखा था। विथ हिज ग्रेट स्पेक्टिकल्स, जहां उसके बड़े-बड़े जो चश्मे थे, लाइंग अक्रॉस द पेजेस, वो उन किताब के पन्नों पर ही रखे हुए थे। अब जैसे इस व्यक्ति को देखो, इसने अंगूठे के मदद से यहाँ पर पन्ने को पकड़ रखा है, अपनी जो नीज है, अपनी जो गोद है उसके ऊपर इसे खोल रखा है। अब मान लीजिए यहाँ पर एक चश्मा भी पड़ा है, तो बिल्कुल इसी तरह का दृश्य हो गया जो यहाँ पर हमारे छोटे भाई साहब जो हैं वो देख रहे हैं, जिनका नाम है फ्रेंड्स। नेक्स्ट आगे क्या आता है, वाइल आई वाज वंडरिंग, जब मैं ये सब सोच रहा था, मेरे दिमाग में सारे ख्याल चल रहे थे, उसी समय पर अबाउट इट ऑल, इस सभी के मध्य एम हैमेल माउंटेड, माउंटेड का मतलब होता है खड़े होना, उठना, चेयर पे बैठे हुए थे तो खड़े हो गए। एम हैमेल जो है वो खड़े हुए हिज चेयर, अपनी चेयर से, एंड और इन द सेम ग्रेव, और जैसी गंभीरता चारों ओर फैली हुई थी उसी गंभीर स्वर में, उसी गंभीर आवाज में, एंड जेंटल टोन, और बहुत ही सज्जनतापूर्ण आवाज में उन्होंने कहा, which he had used to me, वैसी ही आवाज जैसी उन्होंने मेरे प्रति इस्तेमाल की थी कि आ जाओ आ जाओ जल्दी से अंदर आ जाओ, हम तुम्हारे बिना ही शुरू करने वाले थे क्लास। उसी जेंटल टोन में, उसी जेंटल आवाज में उन्होंने कहा, माय चिल्ड्रन, मेरे बच्चों, this is the last lesson I shall give you, ये आखिरी लेसन होने वाला है, आखिरी पाठ होने वाला है जो मैं आप लोगों को देने वाला हूं। यानी आज जो मेरा लेक्चर होगा, आज जो भी हम बात करेंगे वो हमारा आखिरी पार्ट होगा, हमारा लास्ट लेसन होगा। ठीक है गाइस, तो आज के लिए इतना ही। ये हमारा पार्ट वन है। नेक्स्ट हमारे लेक्चर के अंदर हम इसका पार्ट टू देखेंगे। और आज के लिए थोड़ा सा होमवर्क है, फटाफट से कमेंट बॉक्स के अंदर आपको अपना होमवर्क कंप्लीट करना है। नंबर वन, फर्स्ट होमवर्क ये है कि आप अगर फ्रेंड्स की जगह होते, एक तरफ पार्टिसिपल्स, दूसरी तरफ आपकी मस्ती मजाक, घूमना फिरना, खेतों में भागना दौड़ना, आप दोनों में से क्या चुनते? पहला क्वेश्चन तो ये है। सेकंड क्वेश्चन जो मैं आप लोगों से पूछ रहा हूँ, अगर यही आपका कोई भी टीचर आपसे आकर के कहे कि आज के बाद हिंदी भाषा या जो भी आपकी मातृभाषा है, जिस भी क्षेत्र से आप हैं, कि भाई आप अगर बुंदेलखंड से हैं तो बुंदेलखंडी भाषा हो गई आपकी, भोजपुरी भाषा हो गई, कोई भी ऐसी भाषा जो आपकी मातृभाषा है, जिस भाषा में आप बातचीत करते हैं, व्यवहार करते हैं, अगर कोई आकर के आपसे कहे कि आज इस भाषा के इस्तेमाल करने का आखिरी दिन है, कल से आप ये भाषा इस्तेमाल नहीं करेंगे, आपको कोई अन्य या दूसरी भाषा आपको इस्तेमाल करनी होगी, तो आपको कैसा लगेगा? शेयर कीजिए मेरे साथ कमेंट बॉक्स में। Thank you very much. I will see you soon in my next lecture. Till that take care of yourself. Bye bye. I will see you soon.